हेलो फ्रेंड, आइए आज की वीडियो हम सीखेंगे कि अगर पैंट अगर हमें बनानी हो या पैंट का ब्लॉक बनाना हो तो हम कैसे बनाएंगे। ठीक है, इसमें क्या हमारी राइज थोड़ी अच्छी बैठे। पैंट में क्या होता है आपका, जो नीचे की जो बॉडी बैलेंसिंग करती है, जैसे स्कर्ट है या आपकी मान लो शॉर्ट्स है या पैंट है, जो भी बैलेंसिंग करती है वो फ्रंट बॉडी पर बैलेंसिंग करती है। ठीक है, अगर हमें पैंट बनाना होगा तो हम कैसे बनाएंगे, उसके बाद हम शॉर्ट्स की वीडियो भी डालेंगे। हमने अभी जंपसूट की वीडियो डाली थी, अगर आपने नहीं देखी है तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ठीक है, पैंट बनाने के क्या क्या तरीके हो सकते हैं जी, कमेंट आ रहे थे कि पैंट कैसे बनाई जाए, तो उसको हम देखते हैं। ठीक है, ये हमारे पास एक ब्लॉक है पैंट का, अगर आप देख पा रहे हो तो। ठीक, ये हमारे पास एक ब्लॉक है पैंट का, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये हमने ड्राइंग किया हुआ ब्लॉक। ठीक है, अगर आपको इस टाइप की जो पैंट बनाने बनाते हैं तो उसमें क्या है, आपको कंफर्ट बहुत थोड़ा रहता है। और जैसे आपको और भी मैं पैंट दिखाऊंगा बनी हुई, उनमें क्या प्रॉब्लम रहती है। ठीक, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, पैंट बनाते हैं। ठीक है, सबसे पहले हमारी जो पैंट की जो लंबाई है हमने करीब चालीस इंची रखी है। ठीक, चालीस इंची हमारी लंबाई हो गई। और हिप जो हमने रखी है इसकी करीब रख ली मान लो साढ़े नौ इंची हिप रखी है। ठीक, और ये हमारी क्या हो जाएगा, ब्लॉक है। ठीक, इसको बड़े में लिखेंगे, ये हमारा ब्लॉक हो गया। ठीक है, अगर हमें इसको पैंट बनानी है तो हम कैसे करेंगे, सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसमें हिप का प्लेसमेंट डालिए। नॉर्मली प्लेसमेंट क्या होता है आपका, आठ इंची होता है। अगर ब्लॉक के अकॉर्डिंग चलते हैं तो हम फिलहाल ब्लॉक के अकॉर्डिंग चलते हैं। ठीक है, और राइज का लेंगे तो करीब साढ़े बारह इंची राइज आएगी, बारह पॉइंट फाइव। ठीक है, ये हमारा राइज का हो गया। अगर हमें इसे क्रॉच बनाना होगा, हम पैंट जब भी बनाते हैं तो इसको क्या करते हैं, वन फोर्थ में बनाते हैं। वन फोर्थ मतलब एक चौथाई। जैसे कि अगर मैं पैंट दिखा रहा हूँ, जैसे ये हिप अगर इसकी मान लो छत्तीस है तो हम इसको चौथाई का मतलब होगा नौ इंची में बनाएंगे। जैसे फ्रंट का एक भाग ये, फ्रंट का वो, ऐसे ही बैक है एक डबल, तो ये क्या होगा वन वन फोर्थ में लगभग फ्रंट बनाते हैं हिप तक। ठीक है, उसके बाद जो बनता है हमारा वन वन टू वन बटे टू में बनता है, जो हाफ में। ठीक, तो अगर जैसे ये अगर हमें पैंट बनानी हो इस टाइप की तो हम कैसे बनाएंगे। ठीक है, इसको आप देख सकते हो स्केच को। ठीक, अगर इस टाइप की हमें पैंट बनानी है तो उसको और इजी क्या टेक्निक से रखते हैं, मैं इसमें टेक्निकल हमारे क्या पॉइंट हैं, तो उनको सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम इसको पॉइंट बनाएंगे। हमने क्या किया, यहाँ से एक हिप का प्लेसमेंट डाल दिया है और एक क्रॉच का डाल दिया। ठीक, यहाँ से मैं नॉर्मली क्रॉच ले लेता हूँ डेढ़ इंची का, ये मेरा क्रॉच हो गया। ठीक, अब मैं क्या करूँगा, क्रॉच यहाँ से बढ़ा लूँगा।
ठीक, इसको हम अच्छी शेप दे देंगे, जैसे हमारा ये बन गया। ठीक है, इसके बाद क्या है, यहाँ से हम नापेंगे इसकी वैल्यू कितनी आती है हमारी यहाँ से यहाँ तक। ये आ गई हमारी ग्यारह इंची आ रही है करीब। ठीक, तो ग्यारह का आधा कितना हो जाएगा हमारा, फाइव पॉइंट फाइव आधा। ठीक, ये हमारी क्या होगी, पैंट की ग्रेड लाइन होगी जो इस पर टूटेगी। ठीक, इसको हम यहाँ क्लिक करते हैं, यहाँ से पॉइंट फाइव वैल्यू ली। ठीक, और इसको क्या करते हैं, सेंटर करते हैं सबसे पहले यहाँ से। ठीक है, ये जो हमारी हो गई मेन क्या है, ग्रेड लाइन हो गई पैंट की। ठीक, इसके हिसाब से हम सारी चीज़ें बनाएंगे। उसके हिसाब से क्या हमारी जो हिप है उसे ले लेते हैं। हिप का हमारा पॉइंट ये डला हुआ है और इधर हमारा हट गया है, यहाँ से हम इसको सही करते हैं सीधा। ठीक, ये हमारा हिप का पॉइंट है, यहाँ तक अगर आप देख पा रहे हो तो। ठीक, ये हमारा सेंटर पॉइंट हो गया। इसका हम रख रहे हैं क्या बोलते हैं, बॉटम रख रहे हैं करीब साढ़े पंद्रह इंची। तो इसको हमारा डेढ़ इंची फ्रंट वाले से बैक बड़ा रहता है, तो हम वो डेढ़ इंची कम करके और उसका जो चौथाई आएगा वो डालेंगे। चौथाई करीब आएगा हमारा इसका साढ़े तीन, ठीक, वन पॉइंट टू फाइव। अब ये कैलकुलेशन आपको नहीं आती तो इस पर हमने चैनल पर वीडियो डाल रखी है, अगर कोई चीज़ तो उसको आप देख सकते हो। ठीक है, ये हमारा यहाँ तक हो गया। अब जो हिप से जो नी का प्लेसमेंट होता है वो करीब सोलह इंची होता है, क्योंकि हिप जो होती है आपकी चौबीस इंची पे होती है और नी प्लेसमेंट कितना ऊपर होता है आपका चालीस इंची पे। ठीक, तो आप इसको शेप बना लो। ठीक, अपने हिसाब से इसका पैंट की शेप बनाओ। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। ठीक, ये हो गई आपकी फ्रंट की। ठीक है, देखिए इसमें कितनी अच्छी शेप निकल के आ रही है। यहाँ से क्या करेंगे, करीब आप ले लो छः सूत करीब डाउन उधर को कर लो थ्री बाई फोर। ठीक, इससे क्या है और थोड़ी अच्छी शेप समझ में आएगी आपको। थोड़ा वेस्ट वगैरह जैसे कम करनी होती है तो उसमें क्या है डाट वगैरह हम डाट डालते हैं, बैक में भी डालेंगे फ्रंट में भी डालेंगे, तो वो डाट के हिसाब से चलती है। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। हम क्या करेंगे, इसको कॉपी कर लो। ठीक, इस पे जो हमारी जो कम ज़्यादा होती है यहाँ से डेढ़ इंची नॉर्मली जो पैंट में चलती है, ठीक, वन पॉइंट फाइव, यहाँ से करीब पौने दो इंची, ठीक, मतलब डेढ़ से प्लस रहे थोड़ा, वन पॉइंट सेवन फाइव। ठीक, यहाँ से हम करीब दो इंची से प्लस बढ़ाते हैं, हम करीब बढ़ाएंगे इसका लगभग मान लो ढाई इंची बढ़ा देते हैं हम लोग, ठीक। और इसको करीब डाउन कर लेते हैं यहाँ से स्ट्रेट से करीब मान लो एक सेंटीमीटर, ठीक। ऐसे हमने डाउन को किया है वो मैं दिखा देता हूँ आपको इस वाली पिक्चर में। जैसे ये आपके देख पा रहे होंगे ये मेन लाइन है, तो यहाँ से आप लगभग दो सेंटीमीटर तक डाउन कर सकते हो नॉर्मली, ठीक। और आपने शॉर्ट्स वगैरह अगर देखे होंगे तो उनमें क्या है और ज़्यादा डाउन होती है। जैसे मैं अगर आपको शॉर्ट्स का दिखा पा रहा हूँ तो आपको मैं दिखाता हूँ कोई शॉर्ट्स का pattern, जैसे ये है, ठीक है, ये आपके पास शॉर्ट्स का है, ठीक। देखो शॉर्ट्स में क्या है और थोड़ी ज़्यादा डाउन हो जाती है, ठीक है। तो हम उसमें क्या करते हैं, हम अभी कितना कर सकते हैं, हमने एक सेंटीमीटर इसको कम किया है यहाँ से, जो हमारी मेन जो ये वाली लाइन है इससे, ठीक, ये वाली, इस वाली जो पोजीशन है उससे करीब एक सेंटीमीटर हमने इसको डाउन कर दिया है यहाँ पे, ठीक है। और ढाई इंची हमने करीब इधर बढ़ा दिया है। आप मान लो दो से प्लस बनाओगे, ठीक है, कि आप चाहो तो दो दो प्लस बनाओ, तो दो प्लस बनाने से ये रहता है कि आपकी अगर राइज वगैरह थोड़ी ज़्यादा है तो मीट करने में ईजी हो जाती है। ये ढाई भी रहती है, पौने तीन भी रहती है, तीन तीन भी रहती है, और राइज ज़्यादा होती है तो उससे ही प्लस हो जाती है, ठीक। अब उसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ से ये वाला पॉइंट उठाओ, ठीक, करीब आधा इंची यहाँ से खिसका लो इधर को, minus three by minus point five, ठीक है, और यहाँ से ऊपर को ले लो आधा इंची ऐसे, ठीक। ये हमारा पॉइंट यहाँ आ गया, इसको आप डिलीट कर दो, ठीक है। अगर मैं पुरानी पोजीशन आपको दिखा पा रहा हूँ तो आपके पास ये है, ठीक, हमने इधर इसको कर दिया है। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं, ठीक। एक मिनट इसको देखते हैं, इसमें छोटा बड़ा हो गया कुछ, कंट्रोल जेड करो, ठीक। यहाँ से क्या करेंगे, ठीक, यहाँ से करीब ले लो आप आधा इंची करीब यहाँ से बढ़ा लो उधर को, ठीक है। इसको दोबारा कर दिया हमने क्योंकि वो गड़बड़ हो गया था। ये आ गए, इसको करीब आधा इंची से छः सूत आप इसको बढ़ा सकते हो इस साइड पे नॉर्मली। ये मेरा पॉइंट आ गया, ठीक है। इसको ज़्यादा क्रॉस नहीं करोगे, क्रॉस क्यों नहीं करोगे, देखो मैं यहाँ से इसको पढ़ाता हूँ पॉइंट, ठीक है, ये चल जाएगा, ठीक है, थोड़ा बहुत है पर इतना ज़्यादा नहीं है। अब इसकी शेप देख लो कैसी आ रही है, यहाँ देखो चेक करके, ठीक, ये वाला पॉइंट लो, ठीक, इस टाइप की आ रही है थोड़ी, ठीक है। अभी आप क्या करोगे, आपकी जो फ्रंट वाली जो शेप है मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक, और इसको ट्रैक लाइन थोड़ी खोल देता हूँ ताकि आपको इजी रहे। जैसे ये है फ्रंट वाली बॉडी है जो आप यहाँ से कम कर दो, ठीक है। मैं एक बार बैक फ्रंट की बेस टंपा देता हूँ, ये कितनी है, पौने नौ, पौने नौ दोनों ही है, ठीक है।
यहाँ से क्या करते हैं हम करीब आपको जितना फोल्ड चाहिए उतना आप ओवरलैप कर लो। मैंने आधा इंची उधर कर दिया यहाँ से, ठीक, और आधा इंची इधर बढ़ा दिया, ठीक है। तो मेजरमेंट में मेरा कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जो आपकी जो पैंट है, आपकी जो पैंट है वो आपकी ओवरलैप होके आएगी फ्रंट में, ठीक। अब जैसे कैसे आएगी ओवरलैप होके, आप यहाँ जाइए, यहाँ से देखिए, ठीक है, ये आपको अब समझ में आ रहा होगा इधर, ठीक है। अब चीज़ें समझ में आ रही हैं, ठीक है, ठीक। अब चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी अगर आप इस ब्लॉक के हिसाब से देख रहे होंगे तो। जैसे ये देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ से अगर ये चीज़ें दिख रही हैं तो आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी, ठीक। अब हम क्या करते हैं, इसकी राइज बनाते हैं, ठीक है। इसकी क्या करते हैं हम, राइज बनाते हैं। यहाँ से जाओ, ये पॉइंट तीनों उठाओ, ठीक, इधर ले लो, इसको बैक की राइज बनाओ, फिट करो पहले, क्योंकि बैक का क्या है पीस ओके करें पहले, ठीक। शेप थोड़ी अच्छी बनाएंगे, अगर थोड़ा बहुत आधा आधा सूत बढ़ जाए इधर मेजरमेंट कोई इशू नहीं है, हम इधर इधर बढ़ा देते हैं थोड़ा सा आधा सूत, ठीक। बस शेप थोड़ी अच्छी रहे आपकी। आधा चीज़ क्लियर है। ये आपका पॉइंट अगर रखेंगे तो आपका ये क्लियर हो गया, ठीक है। अगर आप देख पा रहे हो तो ये चीज़ आपकी यहाँ तक हो गई। अब इसमें क्या है, अब फ्रंट वाले को क्या है आपको डाउन करना है, ठीक। यहाँ से जाओ, करीब मान लो आपको जो डाउन करना है लगभग पाँच सूत लगभग डाउन कर लो नॉर्मली, ठीक है।
यहाँ से लो, इसको पकड़ो, ठीक, इसको शेप लो, कैसी आ रही है शेप यहाँ से, ठीक। पैंट को बस यहीं तक तोड़ने में आपको थोड़ी दिक्कत आती है, तो यहाँ तक थोड़ा अच्छे से पैंट बनाएं, ठीक है। अगर आपकी पैंट यहाँ तक बन जाती है इजीली तो पैंट बनने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस समस्या क्या होती है, हम पैंट बनाने में यहीं तक गड़बड़ी कर देते हैं, ठीक। ठीक, ये क्या हमारी फ्रंट है, ठीक। फ्रंट की राइज देख लेते हैं हम कितनी आ रही है, ये करीब साढ़े बारह के लगभग। बैक की राइज देख लो आपको कितनी आ रही है, ये करीब साढ़े पंद्रह, थोड़ी हमारी ज़्यादा आ रही है बैक की, तो हम क्या करते हैं कम कर देते हैं। हमें अगर कम चाहिए तो साढ़े पंद्रह से थोड़ी ज़्यादा आ रही है, हम थोड़ा सा हल्का हवा भर यहाँ से कम कर लेते हैं, ठीक है। ज़ीरो, ये बन गई आपकी पैंट ब्लॉक, ठीक है। अब इसमें क्या है, जो pattern के वो हैं पॉकेट वगैरह हैं, वो कैसे डालेंगे, ठीक। अगर इसकी जैसे बेस्ट है, अगर आप चाहते हैं कि मुझे और कम रखनी है तो इसमें क्या है, फ्रंट में एक डाट डाल दो, दो बैक में डाल दो, तो आपका इजीली बन जाएगा, ठीक। एक फ्रंट में डाट डलेगी और एक डलेगी बैक में, जैसे कि मैं अभी दिखाता हूँ आपको। हमारी जो वेस्ट है टोटल कितनी आ रही है यहाँ से यहाँ तक, साढ़े सत्रह, साढ़े सत्रह का आधा हो गया पौने नौ, ठीक। हम यहाँ एक डाट क्रिएट करते हैं थ्री बाई एट, ठीक है, थ्री बाई एट एक इधर हो गई, थ्री बाई एट एक इधर हो गई, ठीक है। यहाँ गए, यहाँ से डाट पकड़ो एक, इसको थोड़ा सीधा ले लो हल्का सा, ठीक है। इसको लास्ट पॉइंट से जाओ, इसमें लास्ट पॉइंट जीरो जीरो, ठीक है। ये है इसका पॉइंट, करीब इसको तीन से साढ़े तीन इंची रख लो उसको, ठीक। हमने क्या किया, इसको साढ़े तीन इंची रख दिया है, ठीक। इसको डाट को क्या कट कर दो यहाँ से, ठीक है, ये कट गई। बैक में थोड़ी फिटिंग और चाहिए तो हम क्या करेंगे, बैक में इसमें दो डाट देंगे। ठीक है, अब हमारी यहाँ से यहाँ तक कितनी आ गई है, साढ़े तीन और साढ़े तीन, ये करीब सवा सात इंची हो गई। ठीक, इसमें कितनी देते हैं, यहाँ से जाओ थ्री पॉइंट फाइव इधर छोड़ दो, यहाँ से करीब दो दो डाट देंगे। ठीक है, थ्री पॉइंट फाइव, यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। यहाँ जाओ, ठीक, कितना है, सवा दो इंची है, तो उसको सवा दो इंची को दो जगह डिवाइड कर लो। ठीक है, आप दो डाट डाल सकते हो। ठीक है, सवा दो इंची है, नहीं दो इंची है लगभग। ठीक है, तो यहाँ बैक में एक एक इंची की डाल दो। ठीक है, और आधा इंची आपका क्या है इसमें फ्रंट में फॉरवर्ड आ रहा है। ठीक, तो आप क्या है डाट थोड़ी आपको कम डालनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ तक तो आपका एक इंची पॉइंट, यहाँ तक तो ये बैक फ्रंट है। ठीक है, इसके बाद आपका बैक है। ठीक, बैक कैसे है इसको पहचान लो, यहाँ से यहाँ जाओ, ठीक, आधा इंची यहाँ से यहाँ तक कितनी वैल्यू हो गई चार, और यहाँ से यहाँ तक ये हो गई आपकी चार, लगभग आठ हो गई। ठीक है, तो बेस्ट भी हमें क्या ये भी आठ छोड़नी होगी। ठीक, यहाँ कितनी हो गई, यहाँ से यहाँ तक और ये पौने नौ। ठीक है, ये करीब होगी आपकी यहाँ से यहाँ तक पौने नौ। ठीक, तो आप क्या करोगे इसमें, या तो डाट डालना चाहते हो तो दो डालो, ठीक है, या तो पौने इंची की एक ही डाल दो, कोई इशू नहीं है।
कान के नीचे दो बजाएँगे अभी। कहीं ना कहीं बैठा करो ना। और सही से कायदे से नहीं बैठ सकती है।
यहाँ जाओ,
बैठो यहाँ पे।
ठीक है, यहाँ से जाके एक डाट डाल दो, ये करीब चार three point three by four इंची की लगभग डाट रहे। ठीक है, ये आपकी डाट हो गई। ठीक है, अगर हमारी बेस्ट थोड़ा फैब्रिक हमारे पास ज़्यादा होता है तो उसमें फिर दो डाट क्रिएट करेंगे। ठीक, ये क्या हमारा बैक है। ठीक, ये कट कट टू रहेगा। ये क्या हमारा फ्रंट है।
हमारा कितना रहेगा कट टू। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। जो हमारे बैक फ्रंट ये हो जाते हैं तो हम इसको सेव करते हैं। पहले फाइल में जाओ, पेंट पी ए एन टी, ठीक है, control A control C, file में जाओ, सेव एज। हमने क्या कर रखा है, इसके pattern जो है हमारे इसमें ई ब्लॉक में ही सेव है, pattern ट्रेनिंग ऑनलाइन ट्रेनिंग, यहाँ करेंगे सेव, यहाँ कर दो, पेस्ट करो, सेव हो गए, ठीक है। ये हमारी हो गई बैक और एक हो गई फ्रंट, ठीक है। हमने इसको काट इसलिए दिया है ताकि हमें कटा हुआ ही चाहिए, ठीक है। ब्लॉक हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अब जैसे जो बैक में क्या कट जाती है, डांट पड़ जाती है, फ्रंट में क्या है हम लोग काटते नहीं है, तो आप इसको क्या कर सकते हो, डार्ट फॉर्म में भी डाल सकते हो। जैसे प्लीट आपको जैसे डालनी हो, ठीक, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक ये गया मैं, इसको मैंने डिलीट कर दिया, एक पॉइंट और लगाया इसके बीच में
यही तो बताएँगे।
पॉइंट फाइव, एक यहाँ लगाया, ठीक है, ये हो गया। अब इसमें क्या है, प्लीट डालनी है तो ये आपका एरो इधर आ जाएगा, ठीक है। फैब्रिक कितना भी हो आप एडजस्ट कर सकते हो, बस आपको मेन चीज़ क्या है, पैंट को तोड़ने आना चाहिए। तोड़ने का मतलब ये जो आपकी जो पैंट बैठी है इस टाइप से होनी चाहिए, ठीक है। ये बैक का ओवरलैप हो इधर, ठीक, बैक की राइज हो, बैक की राइज ज़्यादा ऊपर ना हो, जैसे अगर आप यहाँ रखते हो तो बैक की राइज ज़्यादा ऊपर ना हो, और इधर आपकी राइज क्या है थोड़ी नीचे उतरी होगी तो उसमें क्या है राइज आपकी जो है मीट हो जाएगी। नहीं तो आपको क्या है फिर राइज कम पड़ी, राइज कम पड़ेगी तो आप बैक में राइज क्या है ज़्यादा निकाल देते हैं, तो उसमें समस्या क्या आती है, जैसे मैं दिखाता हूँ आपको पिक्चर, ठीक, इस तरह की पिक्चर अगर आप आपको ज़्यादा राइज निकाल देते हैं, ठीक है। जैसे आपने मान लो तिरछी राइज कर दी, जैसे ये ब्लू वाली आप लाइन देखिए, इसमें आपने जो तिरछी राइज करी है तो इसका जो इफेक्ट जो आता है, जैसे देखिए बैक की राइज यहाँ से जा रही है, वो इफेक्ट कैसे जाएगा इस तरह से, जैसे ये पैंट देखने लगेगी आपको यहाँ से, अगर आप इसको गौर से देख पा रहे होंगे, ठीक। इस पर लिखा हुआ है incorrect fitting due to slant back rise, ठीक है। बैक राइज जो है थोड़ी स्लांट है, ठीक। हमें जो बैक राइज देनी कैसी है, मैंने आपको इसमें दिखाई है, ये रेड वाला जो पोर्शन है ये वाला चल रहा है, इस टाइप से आप दोगे तो ये ओके होगी, ठीक है। पैंट में जो आपका क्या है, जो मेन चीज़ होती है वो राइज होती है, ठीक है। क्रॉस जो होता है आपका मेन होता है, बैलेंसिंग कैसे कर रहा है, फ्रंट का पार्ट क्या है, बैलेंसिंग कैसे कर रहा है, तो ये सब चीज़ें क्या है मेन होती हैं। हम क्या करते हैं जब पैंट बनाते हैं तो राइज मीट करने के चक्कर में जैसा भी हो बना बुनू के दे देते हैं, तो उसमें क्या है जब हमारी पैंट नहीं बैठती है तो फिर इस तरह की ये प्रॉब्लम क्रिएट करने लगती है। अगर वहीं पे आप थोड़ी टेक्निकल चीज़ें यूज करके पैंट बनाते हैं तो आपको क्या चीज़ें ईजी हो जाती हैं। जैसे कि ये है, आप देखिए इस वाली पैंट में आप देखिए ऊपर ज़्यादा क्रॉस नहीं है, ठीक है, यहाँ ज़्यादा हमने क्रॉस नहीं दिया हुआ है, ना ज़्यादा हमारी हाइट निकली हुई है, ठीक। जो हमारी राइज का फैब्रिक कम पड़ रहा है वो यहाँ पे है, ठीक। अगर आपके पैंट में राइज ज़्यादा भी है तो उसे भी मैंने वीडियो, उसकी वीडियो डाली नहीं है, वो भी जल्दी ही वीडियो डाल दूंगा। अगर जैसे किसी में आपने पैंट में देखी होगी कि छः इंची, सात इंची या आठ इंची, सॉरी छः इंची या सात इंची, या जैसे बहुत बहुत ज़्यादा डिफरेंट हो जाता है साढ़े पाँच, और नॉर्मली जो चलता है आपका राइज में डिफरेंट जो ज़्यादा हो जाता है आपका तीन से साढ़े तीन इतना रहता है। कभी-कभी जैसे डायनम वगैरह के पैंट देखोगे पाँच इंची, छः इंची, साढ़े पाँच, ये इतना जो राइज में डिफरेंट रहता है। तो उस तरह की जो पैंट हम कैसे बनाते हैं उसका इसमें मेथड मैंने बताया हुआ है, उसकी मैं वीडियो डाल दूंगा। डायनम की पैंट बनाने का तरीका अलग होता है और एक फॉर्मल पैंट बनाने का तरीका अलग होता है, ठीक है। अभी जो हम ये पैंट बना रहे हैं, ठीक, और डायनम और डाय फॉर्मल में और डायनम में क्या डिफरेंट रहता है हम वो भी बताएंगे आपको। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। देखिए अगर आप देख पा रहे हैं तो ये आपकी फ्रंट, फ्रंट है और ये देख पा रहे हैं तो आपकी ये बैक है। यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। आपने देखा होगा जब भी आपकी डाट पड़ती है तो पॉकेट आपकी धमके आती है, ठीक है। ये डाट इसलिए लंबी है क्योंकि जो ये पोजीशन जो है इसकी बेस्ट तक है, क्योंकि इसमें इंक्लूडिंग बेस्ट बैंड है। हमने जो इसमें क्या है बेस्ट बैंड काटी नहीं है, तो इसलिए हमारी ये जो पैंट है वो बेस्ट बैंड तक है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, अगर आपको दिख जाए चीज़ें तो हमारी पैंट का जो मेजरमेंट है, ठीक यहाँ तक है। अगर आप देख पा रहे होंगे इसमें हमने ये, ये देखिए यहाँ तक आप देख रहे हैं, यहाँ तक है। नॉर्मली क्या है पैंट जो है आपकी यहाँ तक इतनी ऊंची नहीं पहनी जाती है, पैंट क्या है नीचे पहनी जाती है। हमने जो अभी ब्लॉक आपको बना के दिखाया है वो पूरा एंड बेस्ट तक का है, ठीक। तो जैसे पैंट क्या है नॉर्मली डेढ़ इंची या सवा इंची या एक इंची नीचे ही पहनी जाती है, कोई कोई तो दो दो इंची नीचे ही पहनता है, ठीक। तो उस हिसाब से पैंट आप बनाते हैं। हमने क्या किया है यहाँ तक हाई वेस्ट तक अपनी पैंट बनाई है, ठीक। तो बनाने के क्या क्या मेथड रहते हैं वो इसमें, अगर इसमें भी देखोगे तो इसमें डाट है फ्रंट में, बैक में दो डाट क्लोज कर रखी है, ठीक। अगर ज़्यादा हमारा फैब्रिक होता है, जैसे हमारा फैब्रिक जो है ज़्यादा होता है बैक में, तो हम क्या करते हैं उसको राइज को फिर दो जो बैक में जो बेस्ट है उसमें क्या है, अब बेस्ट कम करनी हो और बेस्ट में फैब्रिक ज़्यादा है तो दो डाट हम क्रिएट करते हैं यहाँ पे, ठीक। फ्रंट में क्या है एक क्रिएट करते हैं, ज़रूरत लगती है तो हम दो फ्रंट में भी क्रिएट कर सकते हैं जो हमारे ब्लॉक होते हैं उनमें। अगर पैंट अगर जैसे हम बनाते हैं तो उनमें हमें ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि वो ऑलरेडी क्या है नीचे पहने जाते हैं। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। अगर इसमें से किसी को कोई चीज़ समझ में नहीं आई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। मैं इसको क्या वीडियो लंबा हो जाएगा तो इसलिए इसकी पॉकेट और बेल्ट नहीं बता रहा हूँ। आगे जब मैं इस पैंट को दोबारा बनाऊँगा, ठीक है, और दोबारा बताऊँगा तो इसमें क्या है पॉकेट, बेल्ट, फ्लाई, ये सब चीज़ें इंक्लूड करूँगा, ठीक है। अभी थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा तो उसमें थोड़ी दिक्कत रहेगी इसलिए, ठीक। तो इसमें क्या करते हैं हम मार्जिन डाल देते हैं फ़िलहाल के लिए।
मेन चीज़ पैंट में क्या आती है दिक्कत, यहीं तक आपको समस्या सारी आती है, तो इसको मैंने क्लियर कर दिया है, ठीक। इसमें कमेंट आ रहे थे लोगों के, हमें एक इंची फोल्ड करना है तो दो इंची का मार्जिन, ठीक। मार्जिन हमारा जब देते हैं तो यहाँ पे भी हमारा स्लांट का थोड़ा फ़र्क रखा जाता है, ठीक। इस टाइप से देंगे क्योंकि ऊपर जाएगा तो कम रहेगा, ठीक है। यहाँ पे भी दो इंची और यहाँ पे भी आप लोग पाँच छः यहाँ पे भी हो गए, ठीक है। यहाँ तक चीज़ समझ में आ रही है। अगर जैसे आपको बेल्ट बनानी होती है तो क्या होता है, इसमें दो तरह की बेल्ट बनती है। एक तो बेल्ट बनती है आपकी राउंड में, ठीक, और एक बनती है स्ट्रेट। आपने देखी जैसे फॉर्मल पैंट में आपने देखी होगी जो स्ट्रेट बेल्ट बनती है कैसे बनाते हैं, इसमें पॉकेट का निशान लगता है, यहाँ पे पॉकेट का निशान हम कैसे लगाएंगे, इसमें बेल्ट कैसे काटते हैं, वो उसका क्या तरीका है, ठीक है। अगर फ्लाई वगैरह हम बनाते हैं तो उसका क्या मेथड है, ठीक, उस पर हम वीडियो डालेंगे डिटेल में, ठीक है। अभी आपके लिए जो प्रॉब्लम्स जो मेन चीज़ है कि पैंट आपको कैसे क्रिएट करते हैं वो चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। ये हमारा ब्लॉक है पैंट का, ठीक। और डायनम वगैरह कैसे बनाते हैं उसमें भी हमने डिटेल में चीज़ें बताएंगे। फिलहाल के लिए आपको इस वीडियो में इतना ही। आगे इसका पार्ट टू हम कंटिन्यूस करेंगे, उसमें क्या है आपको बेस्ट बैंड कैसे है, बेस्ट बैंड कैसे निकालें, अगर दोनों तरफ से निकाल दो, जैसे राउंड भी निकालनी हो और हमें स्ट्रेट भी निकालनी हो तो वो कैसे निकालें, फ्लाई बनानी हो फ्लाई में कैसे बनाते हैं हम, तो उस पर थोड़ा देखेंगे, ठीक। और बैक पॉकेट में क्या प्लेसमेंट रहते हैं, क्या इसकी पॉकेट की हाइट रहती है, कितनी ओपनिंग रहती है, साइड पॉकेट होती है हमारी क्या ओपनिंग रहती है नॉर्मली, जैसे आपने डायनम में देखी होगी तो उसमें राउंड आती है, ठीक, और इसमें स्लांट आती है थोड़ी, क्या पॉकेट क्या बोलते हैं और साइड में जो रहती है, ठीक। तो पॉकेटों में भी आ, क्या थैला रहता है, पॉकेट की पॉकेट की क्या विड्थ रहती है, तो इस पर क्या है, अगर हम जैसे अभी इस वीडियो में कंटिन्यूस करेंगे तो वीडियो क्या थोड़ी बड़ी हो जाएगी, ठीक। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, नेक्स्ट पार्ट इसका देंगे दोबारा, ठीक है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो आपको चैनल को Subscribe कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करें, ठीक है।